India digital channel world wide में आप सभी का स्वागत करती हूँ और आज हमारे साथ है famous personality mister Shashank Bhatt, जो एनआरआई है। मैं आप सबको उन्हीं से मिला रही हूँ, लेकिन हमारा इस शो का नाम है ICONIC PERSONALITY OF surat, लेकिन ये ICONIC PERSONALITY OF NRI है। तो मिलते हैं शशांक जी को। शशांक जी, आपका स्वागत है हमारे इस शो में और आज आपसे मुलाकात करके हमें बहुत ही अच्छा लगा। आज सबको मैं बताना चाहती हूँ कि आप एग्जैक्टली आपका जो थीम है, आप जो करना चाहते हैं कि सीनियर सिटीज़न के लिए जो आप गाना गाते हैं, उसी के बारे में एक्चुअली मैं आपसे बात करना चाहती हूँ। लेकिन पहले आपके बारे में थोड़ा सा मैं जानना भी चाहूँगी कि आप एनआरआई है लेकिन अभी मुंबई में है, तो किस लिए आप यहाँ पे है और आप एनआरआई है तो क्या करते हैं?
सबसे पहले तो नमस्कार, आपने मुझे यहाँ याद किया है और ये चांस दिया है लोगों तक मैसेज पहुँचाने के लिए।
जी।
मैं अमेरिका में बिजनेसमैन हूँ, डायमंड्स एंड जेमस्टोन्स ज्वेलरी के बिजनेस में। कॉलेज में मैं प्रोफेसर था अहमदाबाद में, इकोनॉमिक्स पढ़ाता था।
जी।
आबादी का जो प्रॉब्लम है अपने देश में वो मैं पढ़ाता था।
जी।
गाने का तो हमारे घर में अलाउड नहीं था। एक्चुअली आज मेरी मदर की बर्थडे है तो ख़ास वो भी आ, मेरा ननियाल surat है, तो आज उनको याद करके मैं ये बताना चाहता हूँ कि मैं जो गाने गाता हूँ, केएल सहगल, पंकज मलिक, जगमोहन, मुकेश, हेमंत कुमार, प्रदीप जी, कवि प्रदीप जी, मोहम्मद रफ़ी, तलत महमूद, मन्ना डे, श्याम, सुरेंद्र, ये सब के गाने मैं गाने का प्रयत्न करता हूँ और लोगों तक पहुँचाना चाहता हूँ।
जी। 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 जी।
जो सीनियर लोग आज डर के मारे बैठे हैं, पिंजरे के पंछी तेरा दर्द न जाने, तो जो घर में बैठे हैं उनको डर है कि उनका क्या होगा और उनके बच्चों की अम, अम, क्या हालत होगी, उनकी आमदनी की क्या हालत होगी।
जी।
तो ये सब मैंने वो गाने में भी लिया है, प्रदीप जी के गाने।
जी।
और उसके बाद मैं मैसेज दे रहा कि मुड़ मुड़ के ना देख, आगे देखो, बस अपने आप को सेफ रखो, सोशल डिस्टेंसिंग।
जी।
तो मेन पर्पज़ ये है कि जो पुराने सिंगर्स के गाने बॉम्बे और दुनिया के बड़े बड़े सिंगर्स के साथ, प्रोफेशनल सिंगर्स के साथ मैं परफॉर्म कर चुका हूँ और लोगों को, लोगों के मन को खुशी देना चाहता हूँ।
जी।
जैसे किसी की मुस्कुराहटों पर हो निसार, ये मेरा पर्पस है।
जी जी जी। आ, बहुत ही अच्छी बात है। आ, आपकी जो पर्सनालिटी है और आप एक बिजनेसमैन है, फिर भी गाने का आपको शौक़ है और आप जो दिल से गाते हैं, लोगों को तक आपके गाने पहुंचाते हैं, वो भी एक सीनियर सिटीज़न के लिए कुछ करना चाहते हैं, तो बहुत ही अच्छी बात है। लेकिन आपका कुछ surat से भी नाता है, तो उसके बारे में भी बताइए।
जैसे बताया कि मेरा ननियाल surat का है, मेरी मदर surat में बड़ी हुई थी और आ, मैंने मास्टर्स इकोनॉमिक्स में आ, surat से किया था और मैंने आ, आ, तीन चार प्रोग्राम किया है।
जी। जी।
सबसे पहला प्रोग्राम मदर्स डे पर, खास करके सीनियर्स लोगों के लिए, और आपके थ्रू ही किया था।
जी।
उसके बाद तीन चार और प्रोग्राम्स किए थे।
जी।
एंड तो ये मेरी खुशी है कि मैं कर पाया हूँ ये ये एज में।
जी। जी।
हालांकि मैं, मेरी एज कोई है नहीं, <laughs> मैं तो अपने आप को जब परफॉर्म करता हूँ तो तीस साल का मैं महसूस करता हूँ कि सोलह जो बढ़ के मुड़ मुड़ के ना देख, ऐसे गाने मैं गा चुका हूँ।
जी। जी।
पर एनीवे, तो आ, यही मेरा surat से नाता है।
जी। आ, ये surat का नाता और surat की, मैं भी surat से आई हूँ आपका आज मुंबई में interview लेने के लिए, और जिस तरह से आपके बारे में मैंने सुना था उसी तरह से आपका जो स्वभाव है, आपका नेचर है, लोगों की मदद करना ये आपका मोटो है, तो वो बहुत ही अच्छी बात है। लेकिन हम आपसे कुछ गाने भी सुनने चाहेंगे, आ, लेकिन उससे पहले हमारे जो दर्शक हैं जो सुन रहे हैं, आपको देख रहे हैं, तो उनको आप क्या संदेशा देना चाहेंगे? सीनियर सिटीजन्स तो आपको सुनते ही है, लेकिन हमारी आज की यंग जनरेशन्स वो कुछ ऐसे मोड़ पे चली गई है, तो उनको आप क्या कहना चाहेंगे?
बस यही कहना चाहता हूँ कि लाइफ बड़ी डिफ़िकल्ट हो, हो होती रही है। इस देश की जो आबादी है, तो ये आबादी को मतलब बहुत मुश्किल हो रही है new जनरेशन के लिए। तो जितना आप अपने विकास में ध्यान देंगे, जितना आप तो आप प्रगति करेंगे। आगे बढ़ना है, पीछे नहीं बढ़, पीछे नहीं रहना, आगे बढ़ना है।
जी।
बस यही मैं बोलूँगा जू, जूनियर्स को, क्योंकि प्रॉब्लम्स बढ़ रहे हैं, लेकिन उनको अपने ज़िंदगी में कुछ करना है बस, क्योंकि मनुष्य और प्राणी दोनों फैमिलीज़ को रेज करते हैं, लेकिन ऊपर वाले ने खाली मनुष्य को बुद्धि दी है to help others besides raising the families.
जी। ji. या।
बस यही मेरा मुद्दा है।
जी।
यही तो लोगों की खुशी के लिए मैं गाना गाता हूँ, आप भी वही काम करिए यंगर जनरेशन, बस वही बात है।
जी।
अ, तो ये आपका मोटो था कि आप सीनियर सिटीजन्स के लिए कुछ करते हैं और काफ़ी सारे शोज़ भी किए हैं, तो मैं आपको पूछना चाहूँगी कि आपने अभी तक कहाँ-कहाँ शो किए हैं?
America, Canada, Holland, Panama, Australia, काफ़ी जगह पे, फ्रांस, हर जगह पे मैंने प्रोग्राम दिए हैं। एंड हर जगह पे लोगों को ये पुराने गाने के एल सहगल से लेके लेके 65 तक के, किशोर कुमार तक के सब सिंगर्स के गाने लोगों को जो सुनने के लिए मिला, जो यूनिक गाने, मतलब इससे ज़्यादा खुशी मुझे ज़िंदगी में और कोई नहीं मिली।
जी। जी।
बिजनेस किया है जेमस्टोन ज्वेलरी में, अमेरिका के बड़े बड़े जोरी के साथ, लेकिन गाने से जो सुकून मिलता है ज़िंदगी में, हर एक मनुष्य को कुछ ना कुछ करना चाहिए, मोटिवेशन होना चाहिए।
जी। जी।
कुछ आप स्पोर्ट्स खेलो या आप कुछ भी करो, जैसे सानिया मिर्ज़ा ने अपने देश का नाम किया है, लिएंडर पेस, ये जो लोग कितनी मेहनत करी है, आप देखो कहाँ से निकल के कहाँ पहुँचे हैं, तेंदुलकर, ये सब।
जी। जी। जी।
तो मेरा मैं मेरा मैसेज यही है यु, युवा को कि अपने आप को कुछ करने का प्रयत्न करो।
जी।
तो ये बातें हैं।
जी।
और मुंबई मैंने जो परफॉर्म किया बड़े बड़े हॉल में, दीनानाथ, भारतीय विद्या भवन, तेजपाल, सूरत में, अहमदाबाद में, सौराष्ट्र में, बहुत ही मतलब आ, मुझे आनंद है इन चीज़ों का।
जी। अ, तो कहा जाता है कि अ, जिस तरह से ऐसा लोगों का मानना है कि बिजनेसमैन है कोई अगर, तो वो कुछ और नहीं कर सकता है, उनको सिर्फ बिजनेस के में ही चक्कर में वो इतने बिजी रहते हैं। लेकिन शशांक जी की बात कुछ अलग है, वो बड़े बिजनेसमैन है, लेकिन उनका जो शौक़ है वो इस तरह से पूरे कर रहे हैं, पूरे तो कर रहे हैं लेकिन लोगों के लिए कर रहे हैं, जो सीनियर सिटीज़न है उनके लिए कर रहे हैं। तो शशांक जी बहुत बहुत आप ऐसे ही गाते रहिए हमेशा, और हमारे सीनियर सिटीजन्स पूरे देश में, पूरे वर्ल्ड में जो हमारे चैनल के द्वारा भी आपको आज देख रहे हैं, तो सब आपको देख के शायद खुश हो जाएंगे। और मैं चाहूँगी कि हमारे दर्शकों को लिए आप एक लाइन आपके जो फेवरेट सॉन्ग है उसकी सुनाइए।
वैसे फेवरेट सॉन्ग तो काफ़ी है, के एल सहगल से लेके सब सिंगर्स के।
जी। हाँ, लेकिन अभी कुछ आपने स्पेशली ये जो भी कोविड की स्थिति चली है उसमें सब लोगों सब लोग परेशान है, तो कुछ कुछ सीनियर सिटीजन्स की हालत ऐसी हो गई है घर से बाहर नहीं निकल सकते हैं, उनके लिए कुछ खास आपने पेश किया है तो आप वो सुना दीजिए।
हाँ, प्रदीप जी जो हमारी फैमिली से 80 साल से ज़्यादा जुड़े थे, वो हमारी फैमिली को जानते थे।
जी। जी।
मैं उनकी गोद में खेला खेला था, उनके साथ काफ़ी बैठ के बातें हुई है।
जी।
उनका गाना पिंजरे के पंछी तेरा दर्द न जाने कोई, क्योंकि सीनियर सिटीजन्स की हालत अभी वही है।
वाह वाह। जी सर जी।
तो उनकी ए, एक पंक्ति मैं आपको सुना।
जरूर जरूर।
पिंजरे के पंछी, पिंजरे के पंछी रे, तेरा दर्द न जाने को, तेरा दर्द न जाने को। बाहर से तो खामोश रहे तू, भीतर भीतर रोए रे, ए भीतर भीतर रोए, तेरा दर्द न जाने को।
जी। आ, बहुत ही अच्छा, पिंजरे के पंछी रे तेरा दर्द न जाने कोई, ये इतना फेवरेट सॉन्ग है और आज कोई भी सुनता है ये गाना तो एक कुछ अलग सा फील होता है और जो मानसिक स्थिति जो लोगों की है उसमें से कुछ और प्रेरणा हो जाती है। तो शशांक जी बहुत ही अच्छी बात है, आपने इतने गाने सुनाए हैं और लोग हमारी चैनल के द्वारा भी आपके गाने सुनेंगे, सुनते रहेंगे हमेशा के लिए। जी आप क्या कहना चाहेंगे?
एक बात तो इसके साथ आ, मैं दूसरा के किसी की मुस्कुराहटों पे हो निसार, किसी का दर्द मिल सके तो ले उधार।
जी। जी सर, जी जी सर,
ये गाना जो अनाड़ी फिल्म का है, मैं यही कहूँगा हो सके तो किसी को मदद करो, मदद करो, यही सबसे बड़ा धर्म है।
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
और दूस, मैं दूसरा जो गाना सोलह जो बढ़ के ये सब जो गाने गाता हूँ तो मुड़ मुड़ के ना देख, जो हो गया बीत गया सो बीत गया, तो आगे देखो, मुड़ मुड़ के ना देख।
जी। जी सर। जी।
यही मेरे गाने। और यूट्यूब में जाके शशांक भट्ट डालेंगे तो सब मेरे गाने दिख पाएंगे।
जी। जी।
अब मैं 22 गाने अपलोड कर रहा हूँ यूट्यूब में, एक से एक ज़बरदस्त गाने।
जी। जी।
मेरे साथ जुड़े हुए जो आ, आ, सौम्या वर्मा, अलीफिया शेट्टी, श्रीकांत कुलकर्णी, साउद खान, वैभव वशिष्ठ, भोपाल की रजनी धुरिया, new कानानी अहमदाबाद का, ये सब जो मेरे और अहमदाबाद की जो सिंगर्स है किंजल ठक्कर, वर्षा कुलकर्णी, दिलू दवे, surat की दो तीन गर्ल्स है, एक तो आफरीन और हिमाली, ये सब मेरे साथ जुड़े हुए हैं।
जी। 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 जी सर। जी। जी। जी जी सर।
तो मेरी खुशी है कि मैं कॉलेज में प्रोफेसर था, आज डायमंड मर्चेंट हूँ, लेकिन ये सब मेरे साथ गा चुके हैं। ये मेरी सबसे बड़ी खुशी है।
जी।
पेरेंट्स के आशीर्वाद, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट.
बिल्कुल।
आज पेरेंट्स ने मुझे कल्चर दिया है तो मुझे विचार आता है कि बजाय मैं मंदिर में पैसा रखूं, मैं गरीब लोगों को या जो हमारी रक्षा करते हैं मैं उनकी सेवा करूं।
जी।
जो भी अपने दिल से, जो भी, ऐसा नहीं है कि मुझे करोड़ों रुपया लाखों रुपया लुटाना है, बट जितना हो सके करो, किसी की मुस्कुराहटों पे हो निसार।
बिल्कुल सर। बिल्कुल। वाह वाह, अ, बहुत ही अच्छा। आप हमेशा लोगों के लिए करना चाहते हैं, लोगों की मुस्कुराहट वापस लाना चाहते हैं, इसीलिए आप ये गाने गाते हैं, वो तो तय हो चुका है। लेकिन अ, शशांक जी, लास्ट में हम विदा लेते हैं, उससे पहले हमारे जो चैनल के दर्शक है WORLDWIDE में है, पूरे देश में पूरे वर्ल्ड में लोग आपको देख रहे हैं, तो आप उनके लिए एक लाइन में कुछ संदेशा दे दीजिए।
बस यही है कि लाइफ ब्यूटीफुल है, लाइफ ब्यूटीफुल है। एज एन इकोनॉमिस्ट मैं जो कह रहा हूँ, हमने तो सारी वर्ल्ड ट्रैवल की है, मतलब सारे कॉन्टिनेंट्स ट्रैवल किए है। 14 क्रूजेज में जो गाना गाया है, आना मेरी जान संडे के संडे, और इंग्लिश में इनका ट्रांसलेशन करके लोगों को जो बताया है और लो, जो लोगों ने हमको सराहा है, मैं ज़िंदगी में भूल नहीं सकता।
जी।
I am 75 years old. मुझे ऑपरेशन किया था, सर में से वो काट के ट्यूमर निकाला था, लेकिन माँ बाप के आशीर्वाद से मैं कर रहा हूँ। मैंने Suriname, Guyana, Trinidad, East Africa, South Africa, Australia, New Zealand, Canada और अमेरिका का एक एक कोना जो हमने की, मतलब मैक्सिको, सब जगह, साउथ, सब जगह पे जो ट्रैवल किया है। बस एक ही बात है, बस खुश रहो और लोगों को खुश करो, बस यही बात है।
या जी जी। तो अ, बहुत ही अच्छी बात है। अ, शशांक जी, आपसे मिल के बहुत अच्छा लगा और अ, ऐसे ही हमारे चैनल के द्वारा आपने जो बात बताई, अपने बारे में लोगों को बताया और लोग कैसे खुश रह सकते हैं ऐसे माहौल में, चाहे कोई भी स्थिति आपके ऊपर आ जाए, लेकिन आपकी जो मन की स्थिति है उनको आप इतने काबू में रख सकते हैं, क्योंकि आपके जो शौक़ है वो आप वही काम कीजिए और लोगों को खुश रखेंगे तो आप भी खुश रह सकते हैं। तो शशांक जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। ऐसे ही वापस हम मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।
शुक्रिया यामिनी जी।
जी, thank you sir.